हेलो फ्रेंज दिस इस और होस्ट रस्चित पंगाल आज हमारी वीडियो है टोपिक है बोल बोल डोग और इसे अफ्रिकन मेंस्टिप के नाम से भी जड़ा जाता है इस वीडियो को में टोटल 4 पोइंट में कवर करूँगा फर्स्ट पॉइंट हिस्ट्री एंड ओरीजन सेगें जर्नल अपेरेंज थर्ड पॉइंट क्या ही डोग आपके लिए परफेक्ट है या नहीं है और फॉर्ट पॉइंट प्राइज अब बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की जो है इस डोग का ओरीजन है साउथ अफ्रीका से सेटलर्स थे जो साउथ अफ्रीका के वह पुराने टाइप बुल टाइप और मेस्टिव टाइप की ब्रीड लेगा आए थे अपने पास वह उसका परपस था कि वह अपने प्रोटेक्शन के लिए लिए अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कराने के लिए प्रेडिटर से क्यो सेटलर्स थे साउथ अफ्रीका के वह ब्रीड लेगा थे यूरपियन लाइंग भी लेगा थे और मैस्टिव टाइप लेगा थे तो इन ब्रीड के बीच में इंटर ब्रीडिंग होई थी और उसका रिजल्ट आए था बोर बोर डोग जो यह आज के टाइप में हमारे पास अफ्रिक के में विए उसका राम है बोर बोर डो तो यह बीड इसका रिजल्ट आए था जो बोर सटllä है उन्हों इस विरेड़ को क्रिएक करा। विड गें में के लिए और प्रोटेभ्षिंग के लिए तो को कर रहा है था और इसे फार्मर डोग की तरह भी कहरें जाते हैं मतलब करते हैं चोटी सा इसकी रखते हैं और इसके मैं बताता हूं कि है इसके के सब्सक्राइब करते हैं इसके पर में उप्रेट करते हैं इसकी उपर में और इसके मेलगा 65-90 kg के बीच में और फीमेल का वेट 55-70 kg बीच में अब बात करते हैं इसकी हाइट की इसकी आइडियल हाइट है 60-7770 मेटर के बीच में अब बात करते हैं कि क्या आपके लिए पर्फेक्ट है नहीं है मैं कुछ पॉइंट्स पताओंगा उससे साथ से आप देखना है यह पर्फेक्ट है यह नहीं है सबसे पहला पॉइंट यह बैस्ट गार्ड हो गया जो लोग एक बड़िया गार्ड और गोस्ट डूब रहे हैं तो यह एक परफे इसके जो नेर्स होते हैं को रेगुलर ली ट्रिम करते रहे नहीं तो फिर इसके शाप बड़ी हो जाते हैं तो फिर वह दिक्कत आ सकते कई लोग और अब बात करते इसके एक्सरसाइज की यह बहुत जाता है मतलब की एक्टिव डोग है तो इसको कम से कम एक गंटा कम से कम एक गंटा दिन में और शाप को एक गंटा करवाओ एक्सरसाइज क्योंकि जैसे इसके इसके इंचेंट टाइम से पता चलता है हर डोग रीड़ की इसका काम था यह अपने यह टेर्स्ट्रियल डोग है यह अपने इलाक्य को मतलब अपना इलाक्या था उसके इंदर किसी औ जादा एक्सरसाइज के जूरत होती है और अगसे इसले जूरता है क्योंकि आगर एक्सराइज नि करें तो लोग और वीड़ों गया तो फिर पैसे दिकता आजएगा तो यह चीचों का धें अ कि फैमिली के साथ बहुत अच्छी तरीक्या अच्छी तरीक्या से एड़श् और इसका temperament बताता हूं इसका temperament है confident, intelligent और calm अब बात करते हैं last point की price इस dog का price का है Indian market में ये dog इतना ज़्यादा available नहीं है तो इसको आपने import कराना पड़ेगा या जिनके पास है तो 70,000 ओनवर्ड ही मिलेगा या आपको dog इसी के साथ हमारी वीडियो सेतम होती है अगर आपको मारी वीडियो पसंद आती है तो इसे like करें और subscribe करें मारे चैनल को ऐसी और अच्छी वीडियो के लिए